नमस्कार दोस्तों बिल स्टार्टअप की इस वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम कुछ कमेंट्स का जवाब देंगे और उस पर चर्चा करेंगे। दोस्तों, अगर आपने विलेज स्टार्टअप को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और इसके बगल में जो बेल आइकन है उसको ज़रूर दबाएँ और नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर दें। दोस्तों, उत्तर प्रदेश का विकास हो रहा है या सिर्फ़ एक छलावा है? तो मुझे इससे पहले भी और अब भी बहुत सारे प्रश्न लोग पूछ रहे हैं, जिनका जवाब देना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। दोस्तों, पहला प्रश्न ये है कि उत्तर प्रदेश को जनसंख्या कम करनी चाहिए। ऐसे प्रश्न बार बार लोग पूछ रहे हैं और ये जो प्रश्न पूछ रहे हैं, प्रश्न पूछने का अंदाज कुछ इस प्रकार से है कि लोग कह रहे हैं कि अभी उत्तर प्रदेश की जनसंख्या कम हुई नहीं है और उत्तर प्रदेश कैसे विकास कर सकता है। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपसे कहना चाहूँगा, किसी भी क्षेत्र में कभी भी जनसंख्या कम नहीं होती है। मतलब कि कभी भी कहीं बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन है तो उसको कम नहीं किया जा सकता है, बल्कि वहाँ पर फर्टिलिटी रेट को कम किया जा सकता है, यानी कि मृत्यु और जन्म दर यहाँ पर बैलेंस लाया जाता है, तब जाकर पॉपुलेशन स्टेबल होती है। उत्तर प्रदेश में 80 डिस्ट्रिक्ट हैं, क्योंकि उत्तर प्रदेश की जनसंख्या बहुत ज़्यादा है, इस कारण यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट्स की संख्या ज़्यादा है। पूरे भारत में सबसे ज़्यादा डिस्ट्रिक्ट उत्तर प्रदेश में ही है। 1971 से 2001 तक यहाँ पर करीब इस समय काल में 25 परसेंट पॉपुलेशन ग्रोथ रेट देखी गई है। दोस्तों 2018 से 2019 के इकोनॉमिक सर्वे के अकॉर्डिंग उत्तर प्रदेश की फर्टिलिटी रेट थ्री है। इस मामले में ये दूसरे स्थान पे है। बिहार की फर्टिलिटी रेट सबसे ज़्यादा है भारत के अंदर। दोस्तों 2006 में उत्तर प्रदेश की फर्टिलिटी रेट 3.4 थी, लेकिन अब वो थ्री हो गई है, यानी कि पहले के मुकाबले फर्टिलिटी रेट गिरी है। दोस्तों, आपको जानकर हैरानी होगी कि केरला की फर्टिलिटी रेट 1.4 से 1.6 हुई है। फिर भी दोस्तों, केरला की पॉपुलेशन ग्रोथ रेट काफ़ी स्टेबल है। अब बात करते हैं उत्तर प्रदेश की फर्टिलिटी रेट, तो ये केरला की दुगना है। दोस्तों, उत्तर प्रदेश एक बहुत बड़ा राज्य है, तो इसका केरला से कंपेरिजन नहीं किया जा सकता। उत्तर प्रदेश में अस्सी ज़िले हैं, तो यहाँ पर फर्टिलिटी रेट हमें डिस्ट्रिक्ट वाइज जानना चाहिए। दोस्तों, इकोनॉमिक सर्वे के अकॉर्डिंग उत्तर प्रदेश के दस जिलों की पॉपुलेशन ग्रोथ रेट केरला जैसी है, लगभग फोर पॉइंट एट परसेंट। वहीं दोस्तों, तेरह जिलों की ग्रोथ रेट सोलह दशमलव छह सात प्रतिशत है, जो कि कर्नाटका की पॉपुलेशन ग्रोथ जितनी है। वहीं दोस्तों, उत्तर प्रदेश में 23 ऐसे डिस्ट्रिक्ट हैं जिनकी पॉपुलेशन ग्रोथ रेट नॉर्मल है। ओवरऑल देखा जाए तो 50 परसेंट डिस्ट्रिक्ट की पॉपुलेशन ग्रोथ रेट उत्तर प्रदेश की पॉपुलेशन ग्रोथ रेट से कम है। इसके अलावा उत्तर प्रदेश की 57 डिस्ट्रिक्ट की फर्टिलिटी रेट 2.1 है, जो कि उत्तर प्रदेश की फर्टिलिटी रेट 3 से कम है। लेकिन दोस्तों, उत्तर प्रदेश में ग्यारह ऐसे ज़िले हैं जिनकी पॉपुलेशन ग्रोथ रेट 25 परसेंट है, जो कि बिहार जितनी है। इन ग्यारह डिस्ट्रिक्ट की फर्टिलिटी रेट फोर है और यूपी की फर्टिलिटी रेट थ्री है, तो ये उत्तर प्रदेश की फर्टिलिटी रेट से ज़्यादा है। इसके अलावा दोस्तों, इन ग्यारह बड़े जिलों के कारण उत्तर प्रदेश की फर्टिलिटी रेट ज़्यादा हो जाती है। अब इन जिलों के नाम बताऊं तो इसमें बहराइच, सीतापुर, हरदोई, शाहजहांपुर, बांदा, गोंडा, एटा, बलरामपुर, गौतम बुद्ध नगर, गाजियाबाद, चित्रकूट, ये सारे शामिल हैं। इसमें दोस्तों गौतम बुद्ध नगर डिस्ट्रिक्ट और गाजियाबाद डिस्ट्रिक्ट को निकाल देते हैं, क्योंकि ये दोनों औद्योगिक शहर हैं और यहाँ पर अपॉर्चुनिटी बहुत ज़्यादा है शिक्षा के क्षेत्र में, आईटी समेत उद्योग के क्षेत्र में। तो यहाँ पर बाहर से लोग काम करने की तलाश में आते हैं, यहाँ पर मल्टीनेशनल कंपनीज हैं, तो यहाँ पर पॉपुलेशन ज़्यादा होना जायज़ सी बात है। अब दोस्तों बात करते हैं अवध के तराई डिस्ट्रिक्ट की, तो इसमें दोस्तों बहराइच, सीतापुर, हरदोई, शाहजहांपुर, गोंडा, बलरामपुर है।
इन जिलों की पॉपुलेशन अगर आप जाकर यहाँ पर एक बार रिलीजन डेमोग्राफ देखेंगे कि यहाँ पर कौन से धर्म की पॉपुलेशन ज़्यादा है, कितनी ज़्यादा है, तो आपको पता लग जाएगा कि यहाँ पर कौन से धर्म की पॉपुलेशन लोगों की ज़्यादा है। इसके अलावा यहाँ पर पॉपुलेशन ग्रोथ रेट बहुत ही ज़्यादा है उत्तर प्रदेश के अंदर। इन जिलों के कारण उत्तर प्रदेश के अंदर जो पॉपुलेशन ग्रोथ रेट आप देखते हैं, उनका मुख्य कारण ये जिले हैं, क्योंकि इनकी जो फर्टिलिटी रेट है वो बहुत ज़्यादा है, वो चार है। इसके अलावा दोस्तों Bundelkhand में दो डिस्ट्रिक्ट हैं, चित्रकूट और बांदा। इनकी पॉपुलेशन ग्रोथ रेट बहुत ज़्यादा हो गई है। फिलहाल अभी इनकी अभी पॉपुलेशन उतनी ज़्यादा नहीं है, लेकिन ग्रोथ रेट बहुत ज़्यादा है और यहाँ पर फर्टिलिटी रेट भी ज़्यादा है। दोस्तों अगर इन पूरे रीजन को देखेंगे, मैंने जितने भी जिलों के नाम बताए, यहाँ पर कोई बहुत बड़ा शहर नहीं है इन क्षेत्रों में। इसके अलावा इन जिलों की लिटरेसी रेट बहुत ही बेकार है। दोस्तों आप कमेंट का जवाब देते हैं। अगर उत्तर प्रदेश या पूरे भारत में जनसंख्या नियंत्रण कानून लगाया जाए तो सबसे पहले दोस्तों जो कमेंट करते हैं वही विरोध करेंगे। सबसे पहला विरोध यहाँ पर माइनॉरिटी करेंगे। उत्तर प्रदेश में इन डिस्ट्रिक्ट में जिनके बारे में मैंने बताया जहाँ पर फर्टिलिटी रेट बहुत ज़्यादा है, चार है लगभग, वहाँ पर माइनॉरिटी की पॉपुलेशन पच्चीस से चालीस प्रतिशत तक की है। तो अगर यहाँ पर कानून लगाया जाएगा तो वहाँ पर विरोध होना जायज़ सी बात है उत्तर प्रदेश के अंदर और खासकर इन जिलों के अंदर। अब दोस्तों दूसरा प्रश्न देखते हैं। तो दूसरा प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में उत्तर प्रदेश का विकास एक छलावा है। ये मैंने एक प्रश्न लाया था, उस पर बहुत सारे लोगों ने बातें कही और मैं उस पर कुछ आपको कुछ अपनी राय देना चाहूँगा। दोस्तों इन बातों में मैं आंकड़े पेश करूँगा। दोस्तों किसी भी क्षेत्र को विकसित करने के लिए नेतृत्व की बहुत ज़्यादा जरूरत होती है। अगर आप सिंगापुर का एग्जाम्पल देखें, उसको भी एक नेतृत्व के बल पर एक विकसित देश बनाया गया। वहीं बात करें यूएई की, तो यूएई में भी नेतृत्व ही दिखा। अब भारत के अंदर बात करें तो भारत के अंदर गुजरात का विकास एक नेतृत्व के कारण ही हुआ। अब बात करते हैं उत्तर प्रदेश की, तो दोस्तों उत्तर प्रदेश में नेतृत्व की कमी इससे पहले थी, क्योंकि यहाँ पर जो सरकारें थी वो जातिगत आधार पर बनती थी। अब इसका एग्जाम्पल मुझे देने की जरूरत नहीं है। उत्तर प्रदेश दंगों से ही हर वक्त ग्रसित रहता था। यहाँ पर कभी जातिगत दंगे तो कभी धार्मिक दंगे, और यहाँ पर पार्टी अपना पक्ष लेने से बचती थी, क्योंकि उन्हें अपने वोट बैंक उसके लिए लड़ना था, अपना वोट बैंक वो बचाना चाहती थी। तो इस तरह से विकास एक जातिगत आधार पर किया गया, जो जिस जाति का उसी को फायदा। अब दोस्तों बात करें अखिलेश सरकार की, तो उन्होंने आगरा लखनऊ एक्सप्रेसवे, यमुना एक्सप्रेसवे बनवाया, जिससे दोस्तों इन्होंने पश्चिमी उत्तर प्रदेश के इंफ्रास्ट्रक्चर को विकसित किया। वेल दोस्तों ये भी इटावा के ही है, तो वो भी पश्चिमी उत्तर प्रदेश में आता है। एक तरीके से इन्होंने अपने क्षेत्र का विकास किया। अब दोस्तों बात करें तो उत्तर प्रदेश में विकास कुछ ही क्षेत्रों तक सीमित रहा। सरकार ईस्ट UP और वेस्ट UP में समानता नहीं ला पाई और Bundelkhand को तो बिल्कुल छोड़ ही दिया। लेकिन दोस्तों अब पूर्वांचल एक्सप्रेसवे, Bundelkhand एक्सप्रेसवे और गंगा एक्सप्रेसवे, जिसमें दोस्तों गंगा एक्सप्रेसवे प्रस्तावित है और पूर्वांचल एक्सप्रेसवे और Bundelkhand एक्सप्रेसवे, इन पर निर्माण कार्य हो रहा है। और लगभग दोस्तों जो पूर्वांचल एक्सप्रेसवे है ये बनकर तैयार हो जाएगा कुछ ही समय में। अब दोस्तों बात करते हैं कानपुर और लखनऊ की, तो दोस्तों ये जो शहर थे ये उत्तर प्रदेश के अंदर महत्वपूर्ण शहर थे, पुराने समय में भी और आज के समय में भी। लेकिन दोस्तों सरकारों ने इन शहरों को जोड़ने पर कार्य नहीं किया, क्योंकि ये शहर ज्यादा दूर भी नहीं है, इनके जो बीच का क्षेत्र है इसको बहुत ही तेजी से विकसित किया जा सकता था, लेकिन सरकार ने इस पर फोकस नहीं किया। लेकिन दोस्तों अब सरकार यहाँ पर कानपुर लखनऊ एक्सप्रेसवे प्रस्तावित किया है और इस पर निर्माण कार्य जल्दी शुरू करेगी।
तो दोस्तों ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, इस पर प्लानिंग आज नहीं बहुत पहले हो गई थी, लेकिन निर्माण कार्य इस पर शुरू नहीं हो पाया। अब दोस्तों कानपुर लखनऊ एक्सप्रेस वे अभी प्रस्तावित है और इस पर जल्द ही निर्माण कार्य शुरू हो जाएगा। इसके अलावा उत्तर प्रदेश में अब इसी समय बहुत बड़े बड़े क्रिमिनल्स को मारा गया, उनकी संपत्ति को कुर्क किया गया तथा तोड़ा गया। तो दोस्तों इससे उत्तर प्रदेश में एक माहौल बन गया है एंटी क्राइम का। लोगों के मन में भावना है कि यहाँ पर जो क्रिमिनल्स हैं इनका सफाया हो रहा है। लेकिन मैं ये नहीं कह रहा कि उत्तर प्रदेश के अंदर क्राइम ऐसे खत्म हो जाएगा। दोस्तों उत्तर प्रदेश के अंदर क्राइम रेट बहुत ज्यादा है, क्योंकि यहाँ पर जनसंख्या बहुत ज्यादा है, जिसके कारण यहाँ पर क्राइम रेट जायज सी बात है ज्यादा होगा। बेरोजगारी भी है तो उस कारण भी लोग क्राइम की तरफ आकर्षित होते हैं। अब दोस्तों एक एग्जाम्पल देखिए, जिस क्षेत्र में क्राइम रेट ज्यादा रहेगा वहाँ पर कोई व्यापारी अगर सुरक्षित नहीं रहेगा, जब वहाँ के लोग खुद ही निवेश नहीं करना चाहेंगे। अब मैं एग्जाम्पल देता हूँ ईस्टर्न उत्तर प्रदेश का। तो ईस्टर्न उत्तर प्रदेश में अगर जहाँ क्राइम बहुत ज्यादा है तो वहाँ पर जब खुद वहाँ के लोग निवेश नहीं करना चाहते या अपना व्यापार नहीं खोलना चाहते, तो वो लोग कैसे अपेक्षा कर सकते हैं कि बाहरी लोग यहाँ पर निवेश करेंगे। इसी सरकार ने ईस्टर्न उत्तर प्रदेश और Bundelkhand में निवेश आकर्षित करने के लिए एक नई पॉलिसी बनाई थी। इस पॉलिसी के तहत इस रीजन में निवेश करने वाली कंपनियों को अगर वो भूमि यहाँ से लेंगी तो उनको 50% राज्य सरकार सब्सिडी देगी। अब दोस्तों बहुत सारे लोगों का प्रश्न होता है कि, कि सरकार कंपनियां लेकर आए। दोस्तों मैं आपको ये कहना चाहता हूँ, कोई भी कंपनी अपने मन से आती है, उसको जबरदस्ती किसी क्षेत्र में निवेश करने के लिए लाया नहीं जाता। उत्तर प्रदेश में निवेश बहुत सारा आया है, पिछले वर्ष उत्तर प्रदेश के अंदर बहुत सारे निवेश आए हैं और ये कंपनियां मल्टीनेशनल थी। लेकिन दोस्तों ये अपने मन से जहां पर इन्हें निवेश करना होगा वहां पर सरकार इनको आवंटित कर सकती है भूमि, जहां पर इनको मन करेगा। अब ऐसा तो नहीं है कि सरकार जबरदस्ती कहेगी जाओ ईस्ट UP में इन्वेस्टमेंट करो, ऐसा नहीं हो सकता। सरकार सिर्फ इंसेंटिव देगी कि आप यहाँ पर जाओगे तो आपको इतना फायदा देंगे, यहाँ पर जाओगे तो इतना देंगे। इसके अलावा सरकार कुछ नहीं कर सकती। तो ये मत कहिए कि सरकार कह रही है, एक अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर होगा तो बाद में भविष्य में वहां पर भी निवेश होगा। इसके अलावा दोस्तों उत्तर प्रदेश ने कई सालों बाद ग्रॉस स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट में दूसरा स्थान प्राप्त किया है। इसको मैं संयोग मान सकता हूं, क्योंकि इस वक्त जितने भी इंडस्ट्रियल स्टेट हैं उनकी जीडीपी जो है वो गिरी है। इसके कारण उत्तर प्रदेश में एग्रीकल्चर की भूमिका ज्यादा है, सर्विस सेक्टर की भूमिका ज्यादा है और यहाँ पर इतना प्रभाव पड़ा नहीं। इसके कारण यहाँ पर जीडीपी ऊपर आई है, प्लस हुई है, इस कारण ये दूसरे स्थान पर आया है। लेकिन दोस्तों ईज ऑफ डूइंग बिजनेस की रैंकिंग, इसको हम सहयोग नहीं मान सकते। इस क्षेत्र में भी उत्तर प्रदेश ने अच्छा प्रदर्शन किया है और दूसरे स्थान पर आया है। यहाँ पर विदेशी कंपनियों का निवेश भी बढ़ा है, बजट भी दोगुना हो गया है, कई सारे बड़े बड़े इंफ्रा प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट का भी फोकस हो गया है। कोविड मैनेजमेंट बहुत ही अच्छे से हुआ है, ये सब मानते हैं कि कोविड मैनेजमेंट उत्तर प्रदेश के अंदर बहुत अच्छे से हुआ है। तो एक तरीके से आप ये कह सकते हैं कि नेतृत्व में कमी उतनी नहीं है, नेतृत्व एकदम सही है उत्तर प्रदेश के अंदर। अब दोस्तों तीसरा प्रश्न ये है कि उत्तर प्रदेश पर सेंट्रल गवर्नमेंट का बहुत ज्यादा फोकस है। सेंट्रल गवर्नमेंट पानी की तरह पैसे बहा रही है उत्तर प्रदेश के ऊपर। बहुत सारे लोग कमेंट करते हैं, तो मैं ये कहना चाहता हूँ, मैं यहाँ पर किसी भी स्टेट का कंपैरिजन नहीं करना चाहता, मैं क्षेत्रवादी तो बिल्कुल भी नहीं हूँ, लेकिन मैं आपको ये चीज़ बताना चाहता हूँ कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। केंद्र सरकार हर राज्य को मदद करती है। अब बात करें तो महाराष्ट्र का बजट 2020-21 में देखा जाए तो वो चार दशमलव नौ चार लाख करोड़ था, जबकि महाराष्ट्र से रेवेन्यू इसी टाइमलाइन में थ्री पॉइंट लाख करोड़ का हुआ, यानी कि लगभग चौवन हजार छह सौ अठारह करोड़ रुपए कम रेवेन्यू हुआ महाराष्ट्र को। वो पैसा किसने दिया? वो पैसा सेंट्रल गवर्नमेंट ने दिया महाराष्ट्र को। अब बात करें उत्तर प्रदेश की बजट की, तो उत्तर प्रदेश का बजट दो हज़ार बीस इक्कीस में पाँच दशमलव पाँच जीरो लाख करोड़ था, जबकि उत्तर प्रदेश का रेवेन्यू इसी टाइमलाइन में four point two five lakh crore था, यानी कि उत्तर प्रदेश का रेवेन्यू और बजट में करीब fifty three thousand one hundred ninety five crore का अंतर देखा गया, जो कि महाराष्ट्र से थोड़ा कम है। लोगों को ऐसा लगता है कि उत्तर प्रदेश के अंदर कुछ है ही नहीं तो यहाँ कमाई कैसे होगी? ऐसा बिल्कुल भी नहीं है दोस्तों। उत्तर प्रदेश की पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है। अब दोस्तों ऐसा बहुत सारे लोग सोचते हैं कि उत्तर प्रदेश के अंदर जो यहाँ पर इतना ज़्यादा बड़ा बजट लग रहा है, इसका सारा पैसा सेंट्रल गवर्नमेंट दे रही है, ऐसा लोगों को लगता है। तो मैं उनकी गलतफहमी को दूर करना चाहता हूँ, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मैंने कंपेरिजन भी आपको ऊपर दिखा दिया है। तो उत्तर प्रदेश के अंदर जो टैक्स कलेक्शन होता है वो महाराष्ट्र से थोड़ा ज़्यादा है, क्योंकि यहाँ पर जनसंख्या ज़्यादा है, आपको माननी पड़ेगी, और यहाँ पर शहरों की संख्या महाराष्ट्र से ज़्यादा है। यहाँ पर भले ही अर्बनाइजेशन कम है महाराष्ट्र के मुकाबले, लेकिन यहाँ पर शहरों की संख्या ज़्यादा है और उन शहरों की पॉपुलेशन भी वन मिलियन प्लस है। इसके अलावा यहाँ पर कुछ बड़े शहर भी हैं जहाँ पर निवेश अच्छी मात्रा में आ रहा है। तो देखा जाए तो उत्तर प्रदेश में वेस्ट से लेकर ईस्ट तक आपको अच्छे अच्छे शहर मिलेंगे। अब इसको देखा जाए तो इसमें नोएडा है, ग्रेटर नोएडा है, गाजियाबाद है, कानपुर है, मथुरा है, लखनऊ है, प्रयागराज है, वाराणसी है, आगरा है। तो इन शहरों में जो रेवेन्यू का मुख्य साधन है, कहीं कहीं जगह आईटी से वेस्ट में देखे तो अगर आप ईस्ट में आ जाएंगे तो वहाँ पर टूरिज्म है, शिक्षा है, ब्रज के क्षेत्र में जाएंगे तो वहाँ आगरा और मथुरा, यहाँ पर रिलीजन टूरिज्म और बाहर से भी लोग आते हैं, तो एक अच्छा खासा यहाँ टैक्स कलेक्शन होता है इस क्षेत्र में। तो ऐसा नहीं है कि सेंट्रल गवर्नमेंट ही बहुत ज्यादा पैसा देती है, तो सेंट्रल गवर्नमेंट हर स्टेट को मदद करती है। बात करें तो उत्तर प्रदेश की, तो उत्तर प्रदेश को भी मदद कर रही है, लेकिन ऐसा नहीं है कि वो अन्य राज्यों को नजरअंदाज करके सारा पैसा उत्तर प्रदेश पे दे रही है। मैंने आपको एक अच्छा एग्जाम्पल दे दिया, आप एक बार जरूर चेक। अब दोस्तों चौथा प्रश्न ये है कि उत्तर प्रदेश की सरकार जो अभी है वो कहाँ फोकस कर रही है, किस रीजन में फोकस कर रही है। तो दोस्तों उत्तर प्रदेश में जो ईस्टर्न उत्तर प्रदेश में रहने वाले लोग हैं और जो वेस्टर्न उत्तर प्रदेश में रहने वाले लोग हैं, वेस्टर्न वाले कहते हैं कि ईस्टर्न पे फोकस कर रही है और ईस्टर्न वाले कहते हैं कि वेस्टर्न पे फोकस कर रही है। तो दोस्तों मैं आपको एग्जांपल दूंगा कुछ। सबसे पहले अगर आप एक्सप्रेसवे की बात करेंगे तो expressway, Yamuna expressway, Agra Lucknow expressway कौन से रीजन में है? वेस्टर्न उत्तर प्रदेश में। और दोस्तों ये बहुत ही बड़े इंफ्रा प्रोजेक्ट्स हैं। तो वेस्टर्न उत्तर प्रदेश के पास इंफ्रास्ट्रक्चर पहले से ही बेहतर है, चाहे उसकी कनेक्टिविटी लखनऊ से देखे तो वो भी अच्छी है और चाहे उसकी कनेक्टिविटी दिल्ली से देखें तो वो भी अच्छी है। तो यहाँ पर दोस्तों इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा है। लेकिन बात करें ईस्टर्न उत्तर प्रदेश और Bundelkhand की, तो यहाँ पर दोस्तों उतना कार्य नहीं किया गया है इंफ्रास्ट्रक्चर के क्षेत्र में। अभी कुछ समय पहले देखें तो यहाँ पर सड़कें भी अच्छी नहीं थी, अब तो दोस्तों हाईवे के चौड़ीकरण पे कार्य हो रहा है। इसके अलावा यहाँ पर निवेश की कमी इंफ्रास्ट्रक्चर के कारण भी है, क्योंकि यहाँ पर दोस्तों कोई एक्सप्रेसवे नहीं है, तो इसलिए यहाँ पर निवेश भी कम आया है। अब दोस्तों बात करें एनसीआर रीजन की और ब्रज रीजन की, तो यहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर ईस्टर्न और Bundelkhand के मुकाबले बहुत ही बेहतर है। यहाँ पर कनेक्टिविटी बहुत अच्छी है एक्सप्रेसवे से, हाईवे से, तो यहाँ पर कनेक्टिविटी अच्छा होने के कारण यहाँ पर निवेश भी अच्छे से आकर्षित होता है। यहाँ पर देश विदेश के फार्म निवेश करना चाहते हैं एक्सप्रेसवे के बगल में। दोस्तों बात करें Bundelkhand की, तो Bundelkhand भी एक बहुत ही बड़ा रीजन है। यहाँ पर सबसे ज्यादा समस्या सूखे की समस्या है, तो इसके लिए यहाँ पर जल आपूर्ति पर कार्य हो रहा है। दूसरा यहाँ पर एक्सप्रेसवे बनाया जा रहा है, जो एक्सप्रेसवे है वो है Bundelkhand एक्सप्रेसवे, और जिस पर निर्माण कार्य भारत के अंदर सबसे तेजी से हुआ है। अब ईस्टर्न उत्तर प्रदेश की बात करें तो ईस्टर्न उत्तर प्रदेश में इंफ्रास्ट्रक्चर और जो यहाँ पर बाहुबली हैं उनको दबाने की कोशिश की जा रही है ताकि यहाँ पर भी निवेश हो, क्योंकि अगर जहाँ क्राइम रेट ज़्यादा रहेगा वहाँ जब खुद के लोग निवेश नहीं करना चाहेंगे तो आप कैसे अपेक्षा कर सकते हैं कि बाहरी निवेश वहाँ आएगा। बहुत सारे लोग प्रश्न करते हैं, चाहे वो वेस्ट के हों चाहे ईस्ट के हों, कि नोएडा के अंदर इतनी ज़्यादा परियोजनाएं क्यों चलती हैं, उत्तर प्रदेश सिर्फ नोएडा में पैसे लगा रहा है। अब दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ, उत्तर प्रदेश के जो महत्वपूर्ण शहर हैं उनके पास अपनी एक डेवलपमेंट अथॉरिटी है और डेवलपमेंट अथॉरिटी अपनी परियोजनाओं से पैसा इकट्ठा करती है तथा उसको खर्च करती है। और आपको जानकारी के लिए बता दूं कि नोएडा की जो अथॉरिटी है, चाहे आप गौतम बुद्ध नगर डिस्ट्रिक्ट की अथॉरिटीज देखें, वो बहुत पैसे वाली अथॉरिटी है क्योंकि एनसीआर के करीब है। इसके अलावा यहाँ पर रियल एस्टेट बहुत ही अच्छा है, चाहे यहाँ पर प्लॉट्स की कीमत बहुत ज्यादा है, बहुत अच्छी कमाई होती है अथॉरिटी की। तो ये अथॉरिटीज स्टेट गवर्नमेंट के साथ मिलकर परियोजनाएं चलाती हैं। बस स्टेट गवर्नमेंट का कार्य ये होता है कि उन परियोजनाओं को अप्रूव करना। तो नोएडा और लखनऊ में इस कारण परियोजनाएं ज्यादा चलती हैं। अब बात करें अन्य रीजन की, तो उनके पास, उन अथॉरिटीज के पास उतना पैसा नहीं होता है कि वो बहुत ही एक्स्ट्रा परियोजना चला सकें। तो ये सारा डिपेंड करता है अथॉरिटीज को। जो भी डेवलपमेंट रियल एस्टेट वगैरह सब होते हैं शहरों के अंदर, वो अथॉरिटी के ऊपर होता है और अथॉरिटी को अप्रूवल कौन देता है? स्टेट गवर्नमेंट देती है। तो यहाँ पर अथॉरिटीज के पास पैसा जरूरी होता है। जिस अथॉरिटी के पास पैसा ज़्यादा है वो परियोजनाएं चलाती हैं। और बहुत सारे ग्रामीण क्षेत्र के लोग होते हैं, वो पूछते हैं कि ज़्यादातर जो प्रोजेक्ट्स जो हैं वो यहीं पर चलाए जा रहे हैं या शहरों में चलाए जा रहे हैं। तो मैं उनको जवाब देना चाहता हूँ, कोई भी सरकार हो वो ज़्यादातर फोकस शहरों पर ही देती है। कारण क्या होता है कि जो टैक्स कलेक्शन होता है वो शहरों से ही ज़्यादा होता है। जिस क्षेत्र से कलेक्शन ज़्यादा आता है वहाँ पर ज़्यादा खर्च किया जाता है। ऐसा नहीं है ग्रामीण क्षेत्रों को इतना ज़्यादा छोड़ दिया जाता है। जो वहाँ पर कॉलोनी वगैरह आती है लोगों की, लोगों को घर वगैरह मिलते हैं, ये सब किस पैसों से मिलते हैं? ये सब टैक्स कलेक्शन से ही मिलते हैं और ये टैक्स कलेक्शन कुल मिलाकर किया जाता है। इसमें सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट सबका हाथ होता है। दोस्तों इतनी सारी जानकारी प्राप्त करने के बाद मैं इस कंक्लूजन पे निकला हूँ, जॉब्स लोगों को मिली है लेकिन वो सरकारी क्षेत्र में नहीं मिली है, वो पीपीपी मॉडल यानी कि पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत जो परियोजनाएं चल रही हैं उन पर मिली है। यानी कि प्राइवेट क्षेत्रों में जॉब्स पहले के मुकाबले लोगों को बहुत ज्यादा मिली है, लेकिन गवर्नमेंट जॉब्स पर स्टेट गवर्नमेंट ने उतना फोकस नहीं किया है। पहले दोस्तों, इससे पहले की सरकारें, उन्होंने गवर्नमेंट जॉब पर फोकस किया था। दोस्तों राज्य सरकार को गवर्नमेंट जॉब्स पर भी फोकस करना चाहिए क्योंकि यहाँ पर भ्रष्टाचार बहुत ज्यादा है। इससे पहले की सरकारों में भी भ्रष्टाचार देखा गया है, चाहे आप मार्कशीट देख लीजिए, वहाँ पर एक विशेष जाति के तबकों की संख्या ज्यादा है और योगी सरकार में भी इस पर कुछ ज्यादा सुधार नहीं हुआ है क्योंकि दोस्तों यहाँ पर एक नेक्सस बना हुआ है और नेक्सस में ऊपर से छोटे सभी लोग शामिल है। तो सरकार को इस नेक्सस को तोड़ना है, इस, इस चेन को तोड़ना है ताकि दोस्तों यहाँ पर जो एस्पिरेंट्स हैं, ताकि दोस्तों जो असली हकदार लोग हैं उनको उनका हक मिल सके। दोस्तों उत्तर प्रदेश के अंदर इस वक्त जातिगत राजनीति गिर गई है और आपको पता ही है कि उत्तर प्रदेश में जो लीडिंग पॉलिटिकल पार्टीज थी उनका जो एजेंडा था जातिगत ही था। तो अगर उत्तर प्रदेश के अंदर अगर जातिगत राजनीति गिरेगी तो सबसे ज्यादा लॉस किसे होगा? इन पॉलिटिकल पार्टीज को होगा, जिसके कारण उत्तर प्रदेश के अंदर छोटे मोटे जातिगत जो विवाद हो रहे हैं इनको हाईलाइट किया जा रहा है, जबकि उत्तर प्रदेश में धार्मिक और सांप्रदायिक इनको इग्नोर किया जा रहा है। क्योंकि अगर जातिगत विवाद होंगे तो पॉलिटिकल पार्टी स्टेट गवर्नमेंट पर सीधा आरोप लगा सकती है, लेकिन अगर सांप्रदायिक दंगे होंगे तो ये इनको एक पक्ष लेना पड़ेगा और इन्हें पता है कि अगर ये पक्ष लेंगे तो इनका वोट बैंक जो है वो खतरे में आ जाएगा। तो इस कारण ये पॉलिटिकल पार्टीज इसलिए उत्तर प्रदेश में आज के समय में विवाद होते हैं, छोटे मोटे विवाद भी होते हैं, इनको बड़ा करने की कोशिश की जाती है। इसमें मीडिया भी साथ देती है और पॉलिटिकल पार्टी तो पीछे लगे हुए हैं। तो गाइस आप इस पर क्या कहना चाहेंगे? मैंने जितनी बातें बोली हैं आप इस पर जरूर कमेंट जरूर करें। अगर दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद आपका ये वीडियो देखने के लिए।